नमस्कार, जय gaumata, राम राम। तो आज का वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि एक छोटे से उदाहरण के माध्यम से मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि भाई हमारा जो दैनिक जीवन में नज़रिया है वो किस प्रकार से प्रभावित करता है। हम बातें बहुत बड़ी कर सकते हैं, भाई गौ सेवा होनी चाहिए, ये होनी चाहिए, वो होनी चाहिए, देसी गोवंश के प्रति ये होना चाहिए, लेकिन हम जाने अनजाने में और कहूँ तो जानबूझकर भी हम छोटी-छोटी बातों को कैसे इग्नोर करते हैं, कैसे हमारा जो दृष्टिकोण है वहाँ पे जाके इतना संकुचित हो जाता है, उसका एक उदाहरण बताता हूँ। अभी आ, मैं वापस इंडिया आ चुका हूँ, तो अभी घर पे हूँ। तो अभी क्या क्या हमारे Rajasthan के मारवाड़ क्षेत्र में शादियों का मौसम है, यानी कि विवाह खूब हो रहे हैं गर्मियों में। जो आ, हमारे इधर के काफ़ी जो मारवाड़ी है, जो बाहर साउथ में रहते हैं और काफ़ी और अन्य जगहों पर भी रहते हैं, वो लोग वापस आके अभी शादियों का काफ़ी अच्छा सीज़न चल रहा है। तो काफ़ी पैसे वाले लोग होते हैं नॉर्मली जो बाहर होते हैं। तो, तो बात ये है कि अभी दो दिन पहले की बात बताऊँ, मेरे गांव में एक किसी सज्जन के बच्ची की शादी थी। तो वो मेरे पास आए, बोले कि हमने सुना कि आपके पास गाय का घी मिल जाएगा, देसी गाय का घी, तो हमें पंडित जी ने बताया है जो विवाह के लिए अग्नि के समक्ष फेरे लेते हैं, उस जगह को हमारा राजस्थानी भाषा में चवरी कहते हैं। तो चवरी में हवन के लिए उनको गाय के घी की ज़रूरत थी। तो हालांकि अब मेरे पास उतनी गाय है नहीं, मैंने सिर्फ पारिवारिक गौपालन कर लिया। तो उस वजह से क्या है कि अभी तो पीछे मेरे पीछे देख रहे हैं ये, ये गाय दूध दे रही है, तो दोनों टाइम का मिला के ये साढ़े चार पाँच किलो दूध, तो उतना घी है नहीं, लेकिन पिछला घी मैंने अपने घर के उपयोग के लिए इकट्ठा कर रखा है और सेल का भी बंद कर दिया क्योंकि अपने पास इतना होता ही नहीं है। तो उन्होंने सुन रखा था तक भाई कि आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। मैंने कहा वैसे बेचने के लिए तो है नहीं, लेकिन आपको कितना चाहिए? कि मेरे को पाव भर चाहिए। कोई बात नहीं, पाव भर वैसे ही ले जाओ, भाई शुभ कार्य है तो अब गांव में बैठे हैं तो क्या तो पैसे ले, क्या बात। तो उनको लगा कि भाई यार ये तो मतलब पैसे नहीं ले रहे, तो उनको लगा कि भाई भाई आ, मेरे पास पैसे है, मैं पैसे देना चाहता था और ये ले नहीं रहे, तो उनको कहीं न कहीं हिचकिचाहट टाइप का अनुभव हुआ। तो मैंने कहा वैसे तो मैं तीन हज़ार रुपये किलो बेचता था, लेकिन चूंकि आपके शुभ कार्य है तो पैसे लेने का कोई औचित्य नहीं है, आप पाव भर घी ले रहे हो, उस, उस, क्या तो अब उसमें पैसे लूर क्या करूं। तो अब उनकी सोच देख के मेरे को अचंभा हुआ। अचंभा यूं हुआ कि बोले कि नहीं मैं आपको एक किलो घी के पैसे दे दूंगा डेयरी के हिसाब से। अब डेयरी पर क्या कि आज की तारीख में लगभग साढ़े पाँच सौ से छः सौ रुपये किलो के बीच। मैंने कहा आप पैसे क्यों दे रहे, मैंने तो मांगे नहीं पैसे, आप ले जाइए, आप शुभ कार्य है, घर पे आप उपयोग में लीजिए, हालांकि मुझे बेचना नहीं है। अगर आप अपने खाने के लिए ले जाते तो मैं मना कर देता कि भाई आप कहीं और से व्यवस्था कर ले, मुझे कोई वो नहीं है। लेकिन चूंकि ये शुभ कार्य है और और जगह कहीं आपको हो सकता मिले या ना मिले और उतनी प्योरिटी के साथ, या जहाँ आपका मन करे कि भाई विश्वास। तो अब उनका सज्जन का जो अंदाज है कि मुझे ये मतलब उनकी सोच देख के बड़ा अचंभा हुआ कि हम कितने डबल स्टैंडर्ड वाले हो सकते हैं। मतलब उनके कहने का जो अंदाज है इस प्रकार से है कि मैं एक किलो घी के डेयरी के हिसाब से पैसे दे दूंगा, तो मतलब उसके ऊपर भी वो ये जताने की कहीं न कहीं एहसान कर रहे हैं कि भाई मैं पैसे वाला हूँ, खुद फोर व्हीलर गाड़ी लेके आए और इस प्रकार की सोच रखे। मतलब आप सोचे जरा। फिर मैंने उनको बड़े प्यार से समझाया कि भाई आप ऐसा है, आप शादी में कितना खर्च कर रहे हो, कम से कम बीस तीस लाख रुपए खर्चा कर रहे हो, जिस प्रकार से आप फोर व्हीलर गाड़ी मेंटेन कर रहे हो, जिस प्रकार से आपके, क्योंकि गांव में लोग एक दूसरे को जानते हैं। आपने टेंट पे कितना खर्च किया, मैंने पूछा, मेरा क्वेश्चन था। तो उन्होंने पूछा, बोला कि मैंने लगभग ढाई लाख के लगभग तो टेंट पे किया, और हलवाई पे हलवाई पे उन्होंने लगभग एक लाख और ग्यारह हज़ार रुपये बताए। तो मैंने कहा एक हवन के लिए जहाँ पे आपकी बच्ची की शादी हो रही है, पाव भर घी के जिसके अगर तीन हज़ार रुपये किलो से अगर रेट की जाए तो साढ़े सात सौ रुपये बनते, उसमें में भी आप डेढ़ सौ रुपये कम देना चाहते हो कि मैं नहीं, मैं तो, और उस पर ऊपर वापस ये अच्छा एहसान जता रहे हो कि मैं डेयरी के हिसाब से एक किलो का पैसा दे रहा हूँ जबकि ले पा भी रहा हूँ। तो मतलब कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि हम ये कहने की बातें हैं, गौ माता है वो है, लेकिन कहीं पे हम डबल स्टैंडर्ड इस प्रकार से रखते हैं और इस छोटी सी एक मतलब कहें तो अपन चीज पे आके इतने संकुचित हमारे विचार क्यों हो जाते हैं। हम लाखों रुपए खर्चा कर देंगे, लेकिन यहाँ पे आके किसी गोपालक को हम उसके जो हक है, जो उसका अधिकार है, वो उसको देना नहीं चाहते। ये सोच, जबकि ऐसा नहीं है कि सौ डेढ़ सौ रुपये में आ, मैं गरीब हो जाऊंगा या वो पैसे वाले हो जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। लेकिन ये कहीं ना कहीं इस सोच को हमें बदलनी होगी। क्योंकि मुझे लगा कि ये बात आपके साथ शेयर करनी चाहिए, तो वीडियो के माध्यम से प्रयास कर रहा हूँ। और आप लोगों के भी क्या विचार है इसमें वीडियो में ज़रूर आप प्रकट करें कमेंट बॉक्स में जाकर। और एक बात और कि ज़्यादातर जो दर्शक है वीडियो देखते हैं लेकिन आप लोग लाइक या सब्सक्राइब नहीं करते। कम से कम लाइक या सब्सक्राइब का बटन तो आप दाबो, और ताकि लगे कि भाई वीडियो में थोड़ा जोर है। धन्यवाद। जय गौ माता।